मांबिका माता मनसा देवी की भूमी अंबाला की धर्थी से पूरे हरियाना को राम राम हरियाना याने हिम्मत हरियाना याने होसला और तभी जो हरियाना धाकड है धाकड और मोदी ने तो कई सालों तक हरियाना की रोटी खाई है और हरियाना की तरह ही मोदी ने दस साल तक सरकार भी धाकड चलाई है आज अंबाला के आसमान में रफाइल के विमान जब उरते हैं तो आपको गर्व होता है और नहीं होता है गर्व होता है और नहीं होता है साथ्रियों आज मैं आपसे अगले पात साल के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ आप इतनी बड़ी संख्या में यहां आएं मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ आज मेरे बहुत पुराने साथी संगधन में भी काम किया सरकार में भी काम किया हमारे रतनलाल जी कटारिया जी की बर्ची है मैं उन्हें भी अपनी स्रद्धान्जली देता हूँ बाई यर बैनो चार जुन में अब सिर्फ सत्रा दिन बचे हैं चार चरणों के चुनाओं में कॉंग्रेस और इंडी गडबंदन यह उनके सारे साती सारे दाल चार चरण में चारों खाने चिक्त हो चुके हैं इंडी वालों ने देश के खिलाब झो बी दाओं पे चले थे अंध चुनाओं के मेधान में प्यों यह उनका जनाथं आक जनार्दन ने में खुद पटक ने दे दी है और हर्याना तो वो राज्य है जिसकी रगों में देश भक्ती है देश विरोधी ताकतों को हर्याना अच्छी तरह जानता है पहचानता है और इसलिए हर्याना का गाओं गाओं घर गर एक की आवाज में बोल रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों जब देश में एक धाकर सरकार होती है तो दुश्मन भी कुछ करने से पहले सौ बार सोचता है आज आप देखिए जो पाकिस्तान सत्तर सानों से भारत को परिशान कर रहा था जिसके हाथ में बंब का गोला रहता था आज उसके हाथ में भीख का कटोरा है जब दाकर सरकार होती है तो ऐसे ही दुश्मन कांपता है साथियों क्या कोई कमजोर सरकार जम्मु कश्मीर में हालात बदल सकती थी जम्मु कश्मीर में हालात बदल सकती थी वो जम्माना याद करिये जब कॉंग्रेस के सरकार थी हर्याना की वीर माता है दिन रात चिंता में रहती थी कब किसी आतंकी का गोला फड़िया है कब किसी पत्थर से हमारे फोजियों का सिर्फ फट जाए और आज दस साल हो गए सब कुछ बंद हो गया कि नहीं हो गया बंद हुआ कि नहीं हुआ मोदी की धाकड सरकार ने तीन सो सत्तर की दिवार गिराई और कश्मीर विकास के रास्ते पर चल पड़ा है भाई और बैनो कॉंग्रेस का इतिहास हमारी सेनाओं को फोजियों को दोखा देने का रहा है बेस का पहला गोटाला कॉंग्रेस ने भारत की सेना में ही किया था इस ट्रेक रिकॉर्ड को कॉंग्रेस जब तक सत्ता में रही हमेशा नए नए गोटाले करके उसे उसने बनाए रखा बफोर्स गोटाला पंडुब्भी गोटाला हेलिकॉप्टर गोटाला कॉंग्रेसी भारत की सेनाओं को कमजोर बना कर रखते थे जानते हैं क्यों ताकि विदेश से हथियार मंगाने के नाम पर मोटी कमाई कर सके हमारे साहिनिकों की छोटी छोटी जर्रतों को तो यह कॉंग्रेसी पूछते तक नहीं थे हमारे साहिनिकों को कपड़े जूते बुलेट रूफ जैकेट ये भी ठिक से नसीब नहीं होते थे उनके पास अच्छी राइफले तक नहीं थे उन्हें लाठी देकर कहा जाता था कि आतंक्यों की गोलियों का मुकाबला करो और जब मोधी सरकार में आया तो उसे ने कहा अब ये नहीं चलेगा मैंने भारत की सेनाओं को आत्म निर्भर बनाने का अभ्यान शुरू किया आज सेना को मेडिन इंडिया हत्यार मिल रहे हैं जो भारत कभी दूसरे देशों से हत्यार मंगाता था वो अब दूसरे देशों को हत्यार बेच रहा है साथ्यों कॉंग्रेस ने हमारे पूर्व सहिनिकों के साथ भी विश्वास गात किया चार दसक तक कॉंग्रेस पूर्व सहिनिकों को वन रैंक वन पैंशन के लिए तरसाती रही और जब दोजर तेरा मुन को लगा कि मोदी एक बहुत बड़ी चुनोती बन गया है तो उन्होंने जाते जाते वन रैंग वन पैंशन के लिए पांसो करोड रुप्य का बजेट में प्राधान किया अब पांसो करोड का काज़ लेकर के इस सहजादे हर्याना में पूर्व सहिनिकों के सम्मेलन करते थे पंजाब में जाते थे हिमाचल में जाते थे और ब्रह्म भानाने का काम करते थे कि देखिए हमने वारोपी कर दिया वन रैंग वन पैंशन कर दिया इनकी जूट बोलने की इतनी हिम्मत है इनकी जूट बोलने की इतनी आदत है बड़े बड़े पत्रकार भी भ्रह्म में रहते हैं ऐसा शामदार जूट बोलते हैं लोग भाईयो भनो जब आपने मुझे सेवा का अउसर दिया मोदी ने डंके की चोट पर बन रैंक बन पैंशन का वाईदा पुरा किया और जना गाउं गाउं पुर्वसाइनिक परिवारों को बताईए कि कॉंग्रेस कैसा जुट बोलती है उन्होंने पांसो करोड रखा था हमारी सरका ने जा मुवारों पिक दिया तो कितना खर्च हुआ पता है उन्होंने पांसो करोड का खेल खेला था हमने बन रैंक बन बन शन दिया तो अब तक एक लाक बीस हजार करोड रुपिय है उससे भी जादा मोदी हरसैनिक की परिवार को पहुँचा चुका है अब आप बताईए पांसो करोड कागज पर लिख करके देश के लिए जीने मरने वाले देश के लिए जान की बाजी देखाने वाले अर्याना कुरुक्षेत्र की धर्ती जहां सत्य विजय होता है उस धर्ती पर पुर्वसैनिकों के सामने जूठ बोलने का पाप किया था और जब मोदी ने इसको लागू किया एक लाख बीस अजार करोड डुपिय के साथ हर परिवार की चिंता की है और मोदी हर परिवार की चिंता समचता है और इसलिए ऐसे संवेदन सिल निरिने लेता है साथियों मोदी विक्सिद भारत का संकल्प लेकर निकला है और जब मैं विक्सिद भारत का संकल्प निकल कर निकला हूं तब हर्याना का मुझ पर बहुत अधिकार भी है क्योंकि मेरी विकास यात्रा में हर्याना के भी संस्कार है मैं आज आपको गारंटी देता हूं आपका सपना ही मेरा संकल्प है पल पल आपके नाम पल पल देश के नाम ट्वेंटी फोर बाई सेवन फॉर ट्वेंटी फोर्टी सेवन भायो बहनो विक्सिद भारत के चार स्थम्भ है गरीब, युवा, महिला और किसान मोदीन चारो स्थम्भों को ऐसी मजबूती देना चाहता है ताकि मेरा देश मजबूत हो मेरा हिंदुस्तान मजबूत हो किसानों का कल्यान मोदी की प्राथविक्ता है 2014 से पहले के 10 सान में कॉंग्रेस की सरकार ने देश के किसानों से सिर्फ और ये भी मेरा एक काम करेंगे ज़रा मैं आपको पूता हूँ मेरा एक काम करेंगे ज़रा हाथ उपर करके बताईए करेंगे इमेजे आकड़ा बोलता हूँ याद रखेंगे किसानों को जाके बताईएंगे दीरे जे हाथ नीचे हो रहा है बताईएंगे कॉंग्रेस के जमाने में सिर्फ साड़े साथ लाग करोब उपिये का नाच MSP पर खरीज़ा गया था कॉंग्रेस के जमाने में दस साल में कितना साड़े साथ लाग करोड का MSP पर अनाच खरीज़ा गया था ये किसानों के नाम पर राजरीती करते हैं न दस साल में साड़े साथ लाग करो और मोदी ने क्या किया दस साल में बीस लाग करोड रुपिय का MSP में हमने किसानों से अनाज खड़ीदा यानि तीन गुना अनाज MSP पर खड़ीदा गया है और पहले तो पैसा मिलने भे भी कई कई महिने लगते थे अब पैसा सीधे किसान के नाम पर बैंक के खाते में जमा हो जाता है साथियों कॉंग्रेस ने गन्ना किसानों को स्रीफ और सिर्फ दोखा दिया है आज गन्ने का एफार पी करीब करीब साड़े तिनसदो रुपिय क्विंटल है जबकि कॉंग्रेस की सरकार करीब दोसो दस रुपिय प्रति क्विंटल देती थी यह आख़े याद रखना मुहत और जवाब देना एजुट बोलने वालों को 2014 में जब हम लोग आए तब गन्ने का बकाया करीब साथ हजार करोड रुपिया था किसान का पैसा था उसकी मेहनत का पैसा था साथ हजार करोड रुपिया बकाया था जब कि इसी साल हमने एक लाग चौदा हजार करोड की पेमेंट की है यहां अम्बाला करनाव और कुरुक्षित्र के किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी के भी मैं तरवे इसी इलागे का बोल रहा हूँ इसी एक इलागे में छेस्सो पचास करोड रुपिय से ज़्यादा किसानों के खाते में ट्रांसपर किये गए साथियों आज दुनिया के सामने भारत सूपर फूड लेकर के गया है नुट्रेशन की दुनिया में दुनिया को बहुत कुछ देने की ताकत भारत में है और इसले ग्लोबली पोशक आहार उसका हब बनाने के हमारे पाथ ताकत है यानि जो ज्वार बाजरा जैसा मोटा अनाच हमारा हरियाना का किसान उगाता है उसे मोदी दुनिया तक पहुचाना चाहता है और इसलिए हमने सारे देश में एक पहचान बने इसलिए इस मोटे अनाच को स्री अन्ना नाम से पहचान दी है और हमने पुरे दुनिया के लिए आंतर राष्टे मिलेट येर मनाया और इसकी ताकत देखिए विश्व के लोगों को जब मैं कहता हूँ कि हमारे छोटे छोटे किसानों के द्वारा इतादा होता है कम से कम पानी में होता है एन्वार्मेंट फ्रेंडली होता है मिया के लोकों को अच्रज होता है पिछले दिनों में अमेरिका गया था अमेरिका के राष्पती जी ने वाइट हाउस में बहुत बड़ा भोजन समार्म रखा था और देश का प्रधान मत्री के लिए इतना बड़ा आज हादी के बाद ऐसे अफसर बहुत कम आए लेकिन मज़ा ये थी कि सारे महमानों को खाने में ये हमारा मिलेट परोसा गया था ये जवार बाजरा परोसा गया था ये सूपर फूर्ड की पहचान बेरे हर्याना राज़तान ये जो राज्य है उनके किसानों के लिए बहुत बड़ा आउसर लेकर आई है साथियों हमें एक बहुत बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी योजना उसको लेकर क्या आई है हम बोलाज से ज़्यादा गोडाउं बनाने पर काम कर रहे हमारे देश में अनाज के इतने बड़े भंडारा उस दिशा में हम काम कर रहे है आने वाले पांच साल में हम आलू प्याज और टमाटर किसानों के लिए विशेष क्लस्टर बनाई जा रहे है साथियों मोडी की एक और गारंटी खेती में ड्रोन करांटी की है और इसकी जिम्मेदारी मैं माता और बहनों को दे रहा हूँ मैं गाओं के महियाओं को ड्रोन पाइलट की ट्रेनिंग दे रहा हूँ लाखो रुपया का ड्रोन उनको दे रहा हूँ और हर्याना के कृसिक शेत्र को जिस तरह यहां की माता है बहने संबाले हुए आप देखीएगा खेती के ड्रोन के इस्तेवाल में भी हर्याना सबसे आगे रहेगा साथियों खेलों की दुनिया में आच हर्याना का इतना नाम है तो उसके पीछे हमारी बेटियों की ताकत है और मोदी ने बेटियों के लिए साइनी स्कुलों के भी दर्वाजे खोल दिये अभी एंडिये में महिला क्याडेट्स का जो पहला बेट्श ट्रेनिंग ले रहा है उसमें बड़ी संख्या में हमारे हर्याना की बेटिया है साथियों कॉंग्रेस को महिलाओं से किसानों से नवजवानों से कोई मतलब नहीं है कॉंग्रेस को सिर्फ बोट से मतलब है अब बताईए दिल्ली और हर्याना में हाथ में ज़ाडू लेकर गुम रहे हैं और पंजाब में कह रहे हैं ज़ाडू वाला चोर है अब इन्होंने हर्याना वालों को समझ क्या रखा है भाई और बैनों इनके लिए वोट बैंक ही सब कुछ है अब कॉंग्रेस के लोग कहते हैं कि SC, ST, OBC का आरक्षान धर्म के आधार पर बाढ़ देंगे ये दलितों का पीछडों का आरक्षन छीन लेना चाहते हैं इन लोग अपने वोट बैंक को कुछ करने के लिए सीखों और दलितों को नागरिक्ता देने का भी विरोट कर रहे हैं कॉंग्रेस कह रही है कि सत्ता में आए तो सीए कानून को रच कर देंगे साथ को हमारी सरकार है जो अफगानिस्थान के युद्ध छेत्र से गुरु गंध स्वाब के स्वरूपों को अदब के साथ सुदेश लेकर कर आई है यह हमारी सरकार है दिद्ध साहब जादों की आद में बीर बाल दिवस बनाना शुरू किया है और ऐसे प्रयासों से माता गुजरी जी की इस दर्ती को जरूर गर्व होता होगा लेकिन कॉंग्रेस और इंडी गर्वंधन को ऐसे हर प्रयास से दिक्कत है भाई और भाईनों कॉंग्रेस और इंडी गर्वंधन विकास और विरासत दोनों के विरोधी है पॉन्सो साल बाद इतने लंबे इंतजार के बाद अवीरत संगर्ष के बाद लाखों बलिडानों के बाद पॉन्सो साल बाद अरोध्य में भव्य राम मंदिर बना है पुरा बेश राम मैं हो चुका पुरा बेश राम मंदिर से इतना खुश है इतना खुश है जिसे लोग समझ नहीं पाते हैं लेकिन कॉंगरेश और इंडी गर्बंदन की नेता आए दिन मंदिर के लिए अपमान जन्मान बाते करते हैं भाई और बहनों हमारी सरकार अंबाला की दिल्ली से कनेक्टिवटी बढ़ाने के लिए लगातार काम कर रही हम यहां के एरपोर्ट बेस को उड़ान योजना से भी जोट रहें बहुत जल्द ही आप अंबाला से दूसरे सहरों के लिए हवाई जहाज पकर सकेंगे पहले मनुराल जी के सरमय दर्मयान और अमनायम सिब जी के नेत्रुत्व में अंबाला उत्तर भारत का एक बड़ा इंडिस्ट्रियल हब बन रहा है इन सब का फाइदा यहां के युवाओं को होगा उनके लिए रोजगार के नए मौके बनेंगे ये चुनाव भारत को आत्मंदर भर बनाने के लिए है ये चुनाव भारत को विच्षिद बनाने के लिए है ये चुनाव देश का प्रधान मंत्री कौन हो किसके हाथों में दिश सुप्रत किया जाए इसके महत्व बाला चुनाव है जाथियों 25 मई को आपके हाँ चुनाव है और 25 मई को अंबाला से बहन बंतो कटारिया जी हमारी उमिद्वार है करनाल से स्री मनोरलाज जी है और कुरुक्षेत्र से बाई नविल जिंदल जी मैं आप से आथिरवाद मागता हूँ भारी वोटों से इनको विजयी बनाईए और इन तीनों को मिला आपका वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा आड़ी सलिए जादा से जादा मतदान हो सुबे दस बजे से पहले मतदान कैसे बढ़े पहले मतदान फिर जलपान ये संकल्प को कैसे गर-गर पहुँचा है जादा से जादा पोलिंग बूठ जीत कर गया है और हर परिवार को अपना वोट का हिदिकार उप्योगरी कंडे के लिए प्रिलीच करें मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्वार बहुत बहुत आभार भारत के यशस्वी मानिय प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी का बहुत बहुत आभार जिस तरीके से उन्होंने भारत की महिलाओं के बड़े भाई के रूप में संरक्षक के रूप में काम किया उसके लिए मानिय मोदी जी का बहुत बहुत आभार आपको बहुत बहुत शचच प्रणा मेरे एकबार मोदी सरकार